हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ने जा रहे हैं geometrical proof of formula a plus b whole square equals a square plus two a b plus b square. देखिए स्क्रीन पर बिल्कुल आसान मेथड आज करेंगे। मान लीजिए हमारे पास ये एक स्क्वायर है, ज्योमेट्रिकली प्रूफ कर रहे हैं। मान लीजिए ये एक स्क्वायर है हमारे पास A B C D, square का नाम दे दिया हमने। अब इसकी लेफ्ट साइड क्या है, A plus B whole square. बड़े ध्यान से देखिएगा हम क्या करते हैं, हम ऐसा करते हैं इस ए बी साइड को दो हिस्सों में बांट देते हैं। ये मैंने एक पॉइंट लगा दिया यहाँ पर। मान लीजिए जो इतना हाई डिस्टेंस है ए, इसका नाम ई दे देते हैं। ए से लेकर ई तक डिस्टेंस मान लेते हैं ए है, और ई से लेकर बी तक डिस्टेंस मान लेते हैं बी है। तो ये ध्यान से देखिए, ये पूरी इस साइड का डिस्टेंस कितना हो गया, ए प्लस बी। हमने ए बी सी डी एक स्क्वायर बनाया है जिसमें एक साइड को हमने ए प्लस बी बोल दिया, एक पार्ट को हमने ए ले लिया, दूसरे पार्ट को हमने बी ले लिया। अब देखिए एक बात यहाँ पे क्लियर कर दूं, एक हिस्से को छोटा और एक को बड़ा क्यों बनाया है, क्योंकि जब ए और बी दो पार्ट्स हैं तो एक कोई पार्ट छोटा भी होगा एक बड़ा भी होगा, तो इसलिए हमने एक को छोटा बनाया और एक को बड़ा बना दिया है। अब देखिए और हम इसकी डिस्टिंक्शन कैसे करेंगे। अब एक जब a plus बी एक साइड है तो चारों साइड्स ही a प्लस बी होंगी, राइट। तो एक काम करते हैं, बिल्कुल इसके सामने सी डी की भी पार्टीशन कर देते हैं, इतना ए और इतना बी, राइट। तो इससे क्या हुआ कि इधर भी हमारा a plus बी और इधर भी अपना a plus बी, और यहाँ पर भी हम देखिए यहाँ से कर देते हैं, मान लीजिए इतना a और इतना b, ये भी a प्लस बी बन गया, राइट। और इधर भी कर देते हैं, मान लीजिए ये a और इधर नीचे वाला हिस्सा b। तो अब देखिए चारों साइड्स, ये a प्लस बी, ये भी a plus B, a plus B, a plus B, right. तो मेरी चारों साइड्स की लेंथ कितनी है अब, a प्लस बी है। अब इतना करने से ही देखो मेरी लेफ्ट साइड क्या है, a plus B whole square है। मैं अपनी लेफ्ट साइड को देखूं तो एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होगा, area of square, area of square निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, साइड स्क्वायर, राइट। साइड का स्क्वायर कर दीजिए। मेरे पास साइड कितनी है, a प्लस बी। तो देखिए a प्लस बी स्क्वायर जो मेरी लेफ्ट साइड है, इसका मतलब वो इस स्क्वायर का एरिया है। इतनी बात क्लियर है हमें। अब देखिए हम क्या करने वाले हैं, इनको ज्वाइन कर देते हैं आमने सामने। इसको इससे ज्वाइन किया और इसको इससे ज्वाइन किया, राइट। तो ये डायग्राम मेरे पास जो बन गई है, इसके चार हिस्से बन गए हैं, फर्स्ट पार्ट, सेकंड, third and fourth, right. चार हिस्से बन गए हमारे पास। मैंने ये देख लिया कि मेरी लेफ्ट साइड जो है वो स्क्वायर का एरिया है, तो मैं राइट साइड भी स्क्वायर का एरिया ही निकाल के देखता हूँ क्या आता है। एरिया ऑफ स्क्वायर अगर मुझे निकालना हो तो कैसे निकलेगा? Area of first part plus area of second part plus area of third part plus area of fourth part. ये ध्यान से देखिए, एक तो है कि हमने फॉर्मूला लगा के a प्लस बी का स्क्वायर लिख दिया, एरिया निकल गया, कोई प्रॉब्लम नहीं, बिल्कुल ठीक है। दूसरा तरीका स्क्वायर का एरिया निकालने का क्या है, चारों के अलग-अलग एरियाज निकालो, उनको ऐड कर दो, वो भी तो एरिया ऑफ स्क्वायर बनेगा। अब फर्स्ट पार्ट का एरिया देखते हैं क्या होता है। अब यहाँ देखिए लेंथ भी ए, ब्रेड्थ भी ए, यानी कि फर्स्ट पार्ट जो है वो एक स्क्वायर बन रहा है। अगर ये स्क्वायर बन रहा है तो इसका एरिया क्या होगा, साइड स्क्वायर। इसकी साइड तो ए है, यानी कि ये क्या बन गया, ए स्क्वायर बन गया। आगे देखते हैं, सेकंड पार्ट रेक्टेंगल बन रही है। रेक्टेंगल बनने का एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेड्थ। इसकी लेंथ कितनी है, बी, और ब्रेड्थ कितना है यहाँ पर, ए, यानी कि ए इंटू बी मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर सेकंड पार्ट का एरिया। थर्ड पार्ट देख लेते हैं। थर्ड पार्ट देखिए, इसकी लेंथ भी बी, ब्रेड्थ भी बी, यानी कि ये स्क्वायर बन रहा है, स्क्वायर जिसकी साइड कितनी है, बी है। अब इस स्क्वायर का एरिया क्या होगा, साइड स्क्वायर, क्योंकि इसकी साइड बी है तो बी स्क्वायर इसका एरिया आ गया। फोर्थ पार्ट देखिए, फोर्थ पार्ट रेक्टेंगल बन रही है जिसकी एक साइड बी है और दूसरी साइड ए है, तो इसका एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ लगाएंगे तो ये भी क्या बनेगा, ए इंटू बी बनेगा। अब ध्यान से देखिए, A square plus A into B का मतलब ए बी, ये भी ए इंटू बी का मतलब ए बी, और लास्ट में बी स्क्वायर, यानी कि A square plus two A B plus B square. तो देखिए स्क्वायर का area A plus B square है, फर्स्ट मान लेते हैं। स्क्वायर का एरिया ये भी है, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड, जब दोनों ही स्क्वायर का एरिया है तो दोनों आपस में इक्वल भी होंगे, यानी कि a plus B whole square किसके इक्वल होगा, A square plus two A B plus B square. तो ये आज हमने Geometrical Proof किया। देखिए बिल्कुल आसान था, एक बार रिवाइज दोबारा करवा देता हूँ। हमने देखा A plus B whole square left side में चाहिए, हमने एक स्क्वायर बनाया, उसको एक साइड को दो हिस्सों में बांट लिया ए और बी, क्योंकि ये ए प्लस बी है तो सारी की सारी ए प्लस बी होंगी, तो इसलिए सबको हमने उसी तरह से पार्टीशन कर दी ए बी, ए बी और ए बी में। और लेफ्ट साइड को पहले देखा कि मुझे ये प्रूव करना है जो कि स्क्वायर का एरिया निकाल के बड़ी आसानी से हो जाता है A plus B whole square. फिर मैंने राइट साइड को प्रूव कैसे किया, मैंने इसी स्क्वायर के एरिया को चार हिस्सों में बांट दिया, सबका अलग अलग फॉर्मूला लगाया, जिसका आंसर आया A square plus two A B plus B square. और इसी दोनों को देखा जाए, ये भी स्क्वायर ये भी स्क्वायर, तो दोनों साइड्स क्या होंगी, A plus B whole square किसके इक्वल आ गया, A square plus two A B plus B square. तो I hope आपको ये अच्छे से समझ आया होगा इस फॉर्मूले का प्रूफ कि ये फॉर्मूला बना कैसे। तो बस हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर जरूर करते रहें। Thank you so much.